जब तक ना इलेक्शन यहाँ पे हो तो जो हमारे पंच सरपंच हैं उन उन्हें एक्सटेंशन दिया जाए।
आम इंसान को छोटी सी छोटी रोड दिलाई है, पावर का मसला हल किया है, हर घर में जल और नल पहुंचाया है।
कि Jammu Kashmir के अंदर पिछले सत्तर साल में जो कामकाज नहीं हुए वो कामकाज इस बार चुने हुए जो नुमाइंदे थे पंच पंच और सरपंच, उन्होंने करके दिखाए।
नमस्कार, बहुत स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अबू हुरैरा और आप देख रहे हैं JKLH Prime Time. Jammu Kashmir में सभी पंचायतों का कार्यकाल मंगलवार यानी आज 9 जनवरी को एक तरह से समाप्त हो गया। पंचायतों के साथ ही बीडीसी भी एक तरह से भंग हो जाएगी। Jammu Kashmir में पंचायतों के चुनाव नवंबर दिसंबर 2018 में 9 चरणों में हुए थे। पंच सरपंचों ने शपथ 9 जनवरी 2019 को ली थी और उसी दिन से उनका पांच साल का कार्यकाल एक तरह से शुरू हो गया था। बीडीसी का गठन वर्ष 2019 के अंत में हुआ था, लेकिन आज पांच साल का जो कार्यकाल था वो एक तरह से मुकम्मल हो गया। आपको यह भी बताते चलें कि 5 अगस्त 2019 को Ladakh के एक अलग यूटी बनने के बाद Jammu Kashmir में अब दो सौ पचासी ब्लॉक हैं, चार हजार दो सौ सत्तानवे पंचायती हलके हैं और तैंतीस हजार छह सौ उनसठ पंच हलके अब एक तरह से रह गए हैं। लेकिन यहां पर अभी तक जो एक गांव की जो सरकार कही जाती है, जिससे गांव के और दूरदराज इलाकों के मसले हल होते हैं, वो सरकार और वो राज आज से एक तरह से खत्म हो गया, क्योंकि अब आगे चुनाव कब होंगे ये तारीख तो नहीं पता है। आने वाले दिनों में लोकसभा के चुनाव होने वाले हैं और अगर ये चुनाव कराए जाते हैं तो और कितना इंतजार करना पड़ेगा, आज इसी को JKLH Prime Time में समझने की कोशिश करेंगे।
जब तक ना इलेक्शन यहाँ पे हो तो जो हमारे पंच सरपंच हैं उन उन्हें एक्सटेंशन दिया जाए।
आम इंसान को छोटी सी छोटी रोड दिलाई है, पावर का मसला हल किया है, हर घर में जल और नल पहुंचाया है।
कि Jammu Kashmir के अंदर पिछले सत्तर साल में जो कामकाज नहीं हुए वो कामकाज इस बार चुने हुए जो नुमाइंदे थे पंच पंच और सरपंच, उन्होंने करके दिखाए।
तो पांच साल का गांव की सरकारों का जो कार्यकाल था वो एक तरह से पूरा हो गया, म्याद उसकी मुकम्मल हो चुकी है और अब गांव के लोगों के मसले कैसे हल होंगे, गांव के डेवलपमेंट की बात कैसे की जाएगी, इसी पर हम चर्चा करेंगे कि अब गांव की सरकार आखिर कब बनेगी, कब यहां पर अब इंतखाबात होंगे, क्योंकि दूर दूर तक अभी आ, कोई चीज नजर नहीं आ रही है, कोई इशारा तक नजर नहीं आ रहा है इन चुनावों को लेकर। बहुत खास मेहमान मेरे साथ जुड़े हुए हैं, बहुत जल्दी अपने मेहमानों का आपसे इंट्रोडक्शन करा देता हूं। मेरे साथ एडवोकेट मुजफ्फर इकबाल खान साहब सीनियर लीडर हैं Jammu Kashmir नेशनल कॉन्फ्रेंस के, हमारे साथ जुड़े हुए हैं। एडवोकेट आर एस पठानिया साहब हैं, स्पोक्स पर्सन हैं बीजेपी से। अनिल शर्मा साहब हमारे साथ इस चर्चा में जुड़े हुए हैं, जो प्रेसिडेंट हैं, सदर हैं ऑल जम्मू एंड Kashmir पंचायत कॉन्फ्रेंस के, वो भी हमारे साथ इस चर्चा में है। और एक और खास मेहमान Ravinder Sharma ji, senior vice president हैं Jammu Kashmir कांग्रेस के, वो भी इस चर्चा में हमारे साथ जुड़े हुए हैं। सभी मेहमानों का बहुत स्वागत, बहुत welcome है JKLH Prime Time में। मैं सबसे पहले अनिल शर्मा जी आपसे ही शुरुआत करना चाहूंगा। अनिल शर्मा जी, मेरी आवाज आप तक पहुंच रही है? अनिल शर्मा जी, पांच साल का जो कार्यकाल था पंचों का, सरपंचों का, बीडीसीज का, मेंबरान का, वो तो अब आज एक तरह से मुकम्मल हो गया।
बिल्कुल पहुंच रही है जी।
आने वाले चुनाव कब होंगे अभी डेट भी नहीं पता है, तो अब इस यहां से अब जो चीजें शुरू होंगी उसे किस तरह से आप देखते हैं?
देखिए, सबसे पहले तो बतौर president all Jammu Kashmir panchayat conference मैं तमाम इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव Jammu Kashmir के अंदर जो पंच और सरपंच थे और वीडीसी, सबसे पहले तो मैं अपने वज़ीर आज़म हिंद नरेंद्र भाई मोदी साहब का जो है शुक्रिया अदा करना चाहता हूं और उनके साथ ही साथ हमारे वज़ीर दाखिला अमित शाह साहब का भी शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि इन पाँच सालों के अंदर जो डेवलपमेंट पंचायती राज इंस्टीट्यूशन की वसाकत से माध्यम से जो Jammu Kashmir के अवाम की हुई है और Jammu Kashmir की पंचायतों की हुई है, ये काबिल तारीफ है।
जी जी।
और Jammu Kashmir के अंदर ऑल Jammu Kashmir पंचायत कॉन्फ्रेंस हम लोगों ने, हमारी पूरी टीम ने पिछले बारह सालों से मशक्क़त हम लोग कर रहे थे कि जहां सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट जो है in toto with all provision incorporate की जाए और उसके साथ साथ थ्री टायर सिस्टम जो है वो काबिज किया जाए। पिछले सत्तर साल में जितनी भी सरकारें Jammu Kashmir के अंदर रही, उन्होंने ये कोशिश ही नहीं की कि Jammu Kashmir के अंदर सेवेंटी थर्ड अमेंडमेंट जो है वो लागू हो और थ्री टायर सिस्टम जो है वो काबिज हो। हम तमाम Jammu Kashmir की आवाम की तरफ से और नुमाइंदों की तरफ से मुबारकबाद देते हैं अपने वज़ीर आज़म साहब को कि Jammu Kashmir के अंदर ये चीज़ें उन्हीं की मेहरबानी से और ऑल Jammu Kashmir पंचायत कॉन्फ्रेंस की पूरी टीम की मेहनत से ये चीज़ें जो हैं संभव हो पाई।
जी
दूसरा, जहां Jammu Kashmir के अंदर इलेक्शन जो है अब आने वाले दिनों में होने चाहिए, जल्द से जल्द होने चाहिए। ये हमारी मांग है कि ये अदायरा बहुत बड़ा अदायरा है। इस अदायरे में हमारे तमाम लोग जो हैं हर एक वार्ड के अंदर, गांव के हर एक नुक्कड़ पे हमारे लोग बैठे हैं, भारत का झंडा लेके हमारे लोग कुपवाड़ा में बैठे हैं, पुलवामा में बैठे हैं, अनंतनाग में बैठे हैं, उड़ी में बैठे हैं, बारामूला तंगधार में हमारे लोग बैठे बैठे हुए हैं, और अनंतनाग हो, श्रीनगर हो, गांदरबल हो, बांडीपुरा हो, हर जगह पे, और Jammu Jammu के पास चाहे वो बनी बसोली का इलाका हो, चाहे वो बफलियाज का इलाका हो, चाहे वो हमारा डोडा भद्रवाह किश्तवाड़ हो, चाहे रामबन की ऊंची ऊंची पहाड़ियां हो, जहां हर एक जगह पे हमारे लोग जो हैं वो बैठे हैं और भारत का झंडा बुलंद कर रहे हैं और लोगों की सेवा कर रहे हैं और आगे भी बादस्तूर जो है वो करते रहेंगे।
अब आगे आगे तो चुनाव की कोई तारीख भी नजर नहीं आ रही है अनिल शर्मा जी।
इलेक्शन देखिए, ऐसा है कि हमारी दो डिमांडें थी Jammu Kashmir के अंदर।
जी
एक तो पंचायतों की डिलिमिटेशन जो है वो करवाई जाए।
हम्म
बहुत सी ऐसी पंचायतें हैं जिनके वोटरों की तादाद चार से पांच हजार है और बहुत सी ऐसी पंचायतें हैं जिनकी वोटरों की तादाद हजार से बारह सौ है। हमने ये कहा कि हर एक पंचायत की जो है वोटरों की तादाद वो पच्चीस सौ होनी चाहिए।
हम्म
पच्चीस सौ से ज्यादा जिस भी पंचायत के वोटर हैं वो डिलिमिटेशन करके उनकी एक पंचायत की दो पंचायतें बनानी चाहिए।
हम्म
दूसरा, ट्रांसपोर्ट ट्रांसपोर्टेशन, जो वोटर ए पंचायत में है उनको अगर बी पंचायत सूट करती है, साथ आती है, नजदीक पड़ती है, उनको ए से उठाकर बी में लाया जाए। ऐसे ही बाढ़ के अंदर भी कुछ चीजें थी, ये भी हमारी डिमांड थी कि ये करवाई जाए। दूसरी हमारी डिमांड थी कि Jammu Kashmir के अंदर ओबीसी को रिजर्वेशन जो है वो दी जाए। अभी हाल ही में आपने देखा होगा कि पार्लियामेंट के अंदर बिल पास हुआ, ओबीसी को रिजर्वेशन और हमारे पंचायती राज एक्ट में जो है वो मंजूरी दे दी गई है और आने वाले दिनों में Jammu Kashmir के अंदर ओबीसी की रिजर्वेशन भी तय होगी, कितनी रिजर्वेशन दी जाएगी और उसके साथ साथ ये पंचायतों की डिलिमिटेशन भी हो जाएगी।
चलिए ठीक है, जी जी ठीक है। मैं रविंदर रविंदर शर्मा जी आपके पास आना चाहूंगा।
उसके बाद जल्द ही जहां पे।
जी बिल्कुल, जी जी रविंदर शर्मा जी, मेरी आवाज पहुंच रही है आप तक?
जी जी हाँ बोलिए।
रविंदर शर्मा जी, असेंबली के चुनाव का भी कुछ अता पता नहीं और इस बीच में आप देखिए कि पंचायती राज जो था, पंच सरपंच की जो सरकार, गांव की सरकार जो कही जाती है, आज उसका भी कार्यकाल एक तरह से पूरा हो गया। आ, किस तरह से आप देखते हैं, क्योंकि अभी Jammu Kashmir में लग नहीं रहा है कि आने वाले दिनों में चाहे पंचायती चुनाव की बात करें या असेंबली चुनाव की बात करें, कहा तो जरूर जा रहा है कि ये चुनाव होंगे आने वाले दिनों में, लेकिन तारीख किसी को पता नहीं है।
देखिए, बात यह है कि Jammu Kashmir में जमहूरियत की जो आखिरी निशानी थी वो आज खत्म हो गई।
हम्म।
और <clears throat> वह भाजपा को लगता था कि लोकसभा से पहले अगर कोई चुनाव हुआ, अगर हम हार गए तो लोकसभा पे असर पड़ेगा, इसलिए तमाम चुनाव मुलतवी कर लिए, बाकी सब बहाने हैं।
जी। जी।
और ये सारी चीजें अगर करनी थी तो सरकार जो है वो एक साल पहले सोचती है, छह महीने पहले सोचती है। एक्ट में लिखा है कि कार्यकाल खत्म होने से एक महीने पहले चुनाव संपन्न होकर के जो अर्बन और रूरल पंचायत हैं वो इन प्लेस होनी चाहिए, लेकिन सरकार की मंशा जो है वो नहीं थी और इनको नेचुरल डेथ जो है वो करने दिया।
हम्म। हम्म। हम्म।
बीडीसी भी खत्म हो गए, बाकी सत्तर साल से तो ना सेवेंटी थर्ड था ना सेवेंटी फोर था, और उसके बाद गवर्नर रूल था, और 2008, 2014 ये तमाम थ्री टायर सिस्टम जो है वो मेरे कलम से और मैं उसका हिस्सा रहा हूँ कि सेवेंटी थर्ड, सेवेंटी फोर Jammu Kashmir का पंचायत राज का हिस्सा बन गया।
हम्म। जी।
सिर्फ डीडीसी का एक प्रोविजन इंसर्ट किया भाजपा ने।
हम्म।
इन्होंने तो ये भी कहा था, कानून पास कर दिया था कि पंचायत सरपंच का इलेक्शन जो है इनडायरेक्ट हो पंचायतों से। वो तो एन एन वोरा साहब ने गवर्नर रूल ने हमारी बात मांगी, हमने धरना भी किया था गवर्नर हाउस के बाहर, और फिर वो डायरेक्ट इलेक्शन हुए।
हम्म।
और बीडीसी के चेयरमैन के इलेक्शन तो हुए, लेकिन उसमें वाइस चेयरमैन भी लिखा है, वो आज तक नहीं बना। पांच साल वो बीडीसी खत्म भी हो गए, लेकिन बीडीसी वाइस चेयरमैन बना ही नहीं।
हम्म।
इसी तरह डीडीसी की जो काउंसिल बनी है, आज भी आप साल डेढ़ साल उनका बचा है, लेकिन डीडीसी के जो पांच कमेटीज होती है important, works committee, health committee, social welfare committee, वो आज तक नहीं बनाई, सिर्फ दिखाने के लिए।
हम्म।
और जो सारी चीजें हैं, मैं किसी भी टिप्पणी नहीं करता, मैं सबकी पॉलिटिकल एफिलिएशन जानता हूं, लेकिन कुल मिलाकर के बात यह है कि मैं मैं इस चीज से ताल्लुक नहीं है। पंचायत और बीडीसी और डीडीसी और अर्बन बॉडीज जो है वो आखिरी माध्यम था। आज ऑफिसर जो है वो आपका टेलीफोन नहीं उठाते, वो आपको अप्रोचेबल नहीं है।
हम्म।
कॉमन आदमी को अप्रोचेबल की बात ही नहीं है। जो लोग हम आपके पैनल में बैठे हैं, मैं आपको ये सुनाता हूं कि आईएएस ऑफिसर वाइसराय बने हैं, वो कोई टेलीफोन उठा ले उठा ले। जो लोग विधायक रहे हैं, एमपी रहे हैं, मंत्री रहे हैं, शायद उनके भी टेलीफोन वो मर्जी से उठा।
हम्म।
आम आदमी की बात छोड़ दो कि जो एडमिनिस्ट्रेशन का यहाँ हालत है, आप बीजेपी के दोस्त मेरे तो बोल नहीं सकते, लेकिन हम जानते हैं क्योंकि आज नुमाइंदों की जो लोग नुमाइंदे रहे हैं, चुने हुए नुमाइंदे भी रहे हैं, शिकायत ये है कि उनकी भी बात जो है वो कम्युनिकेट नहीं हो सकती, लोगों की बात आप कम्युनिकेट नहीं कर सकते।
हम्म। बिल्कुल ठीक है जी जी।
ये एक गैप है। और पंच और सरपंच कहीं बिजली का खंभा के पानी कोई दूसरा तीसरा मसला हल करते थे, कारपोरेटर्स काउंसलर्स करते, वो खत्म हो गया।
नहीं नहीं बिल्कुल, जो गांव देहात के बुनियादी जो मसले होते हैं, दूर दराज इलाकों के जो बुनियादी मसले होते हैं, जो पहाड़ के ऊपरों ऊपर के मसले हों या जमीन के या नीचे के मसले हो, तमाम मसले एक तरह से पंचायत और सरपंच और पंच ही एक तरह से हल करते हैं।
और ये उसका भी कोई माध्यम नहीं। बचा।
यही असल में गांव की सरकार होती है जिससे जिससे डेमोक्रेसी और जमहूरियत एक तरह से जिंदा रहती है।
हाँ, अर्बन लोकल बॉडीज के भी लोग थे।
मैं एडवोकेट मुजफ्फर इकबाल खान साहब आपके पास आना चाहूंगा। मुजफ्फर इकबाल खान जी, सबसे मजबूत जो सरकार होती है, या यूं कहा जाए कि निचले तबके की जो नुमाइंदगी की जाती है, वो पंच सरपंच गांव देहात के छोटे छोटे जो मसले होते हैं वो यहीं से हल किए जाते हैं। लेकिन आज इनका भी कार्यकाल एक तरह से पूरा हो गया, इनका इनकी भी जो डेडलाइन थी वो आज एक तरह से पांच साल पूरे हो गए। अट्ठाईस हजार मेंबर्स इसमें थे।
अबू हुरैरा जी, इसमें कोई शक नहीं कि पंच सरपंच जो हैं वो ग्रास रूट लेवल पर डेमोक्रेसी को भी मजबूत करते हैं और जहां एक लेजिस्लेटर या मंत्री की असेस नहीं हो सकती है या जिस शख्स की उन तक असेस नहीं हो सकती है, तो वो अपने पंच सरपंच के थ्रू सरकार के किसी भी कॉरिडोर, पावर कॉरिडोर्स तक अपनी आवाज़ पहुंचाते हैं।
जी।
प्लानिंग में उनका रोल रहता है, गांव की जो प्लानिंग है, इलाके की जो तामीर और तरक्की का मामला है।
हम्म।
लेकिन आप उसको ये निगेट भी नहीं कर सकते कि नहीं भाई वही जमहूरियत है और बाकी की रिक्वायरमेंट नहीं है। यहाँ असेंबली की ज़रूरत है, स्टेट की रेस्टोरेशन की ज़रूरत है, जो जो इस वक्त बर्निंग डिमांड है throughout Jammu and Kashmir, जिसमें बगैर मुझे नहीं लगता है कि किसी पॉलिटिकल पार्टी को भी, जो पोल अपार्ट से पॉलिटिकल पार्टी, उनमें भी कोई इख्तलाफ होगा कि यहाँ की रियासत जो है वापस दी जाए, रिस्टोर की जाए और जमहूरियत को बहाल किया जाए।
हम्म।
पिछले पाँच साल, अब मेरे ख्याल में पाँच साल नहीं ज़्यादा हो गए, क्योंकि मई या जून 2018 में यहाँ गवर्नर राज लगा था और अब छः सात साल होने लगे हैं एटीन को, और पाँच अगस्त को भी अब इस अगस्त में पाँच साल हो जाएंगे।
हम्म। हम्म।
तो एक बहुत बड़ा लंबा टेन्योर है। मुझे लगता है कि अभी ये लॉन्गेस्ट टेन्योर हो जाएगा कि किसी आ, इतनी बड़ी रियासत को आपने यूनियन टेरिटरी बना के directly under the control of central government रखा है। तो लोगों की एक बर्निंग डिमांड है और इसको भी जल्द अज जल्द, जितना जल्द हो सके इलेक्शन करवाए जाएं। मैं आउट ऑफ स्टेशन हूँ, मुझे तो ये कहा गया था कि जी इलेक्शन की नोटिफिकेशन भी आई है, मगर आपकी बातों से मुझे ये लगा कि इलेक्शन की, पंच सरपंच के इलेक्शन की, पंचायत इलेक्शन की नोटिफिकेशन इसका मतलब नहीं जारी हुई है।
हम्म।
तो जितना जल्द हो सके इस सरकार को नोटिफिकेशन जारी कर इलेक्शन करवाना चाहिए।
बिल्कुल। जी जी जी। मैं जी advocate advocate R S Pathania ji, देखिए सब सबको आपने सुना है, अब सबके ही जवाब आपको देने हैं। जिस तरह से यहाँ पर एडवोकेट मुजफ्फर इकबाल खान साहब ने कहा कि जल्द से जल्द चुनाव कराए जाएं, लोगों के बुनियादी जो मसले होते हैं या डेवलपमेंट गांव देहात का जो होता है इसी से एक तरह से जुड़ा होता है। रविंदर शर्मा जी ने कहा कि जमहूरियत की जो आखिरी निशानी Jammu Kashmir में थी वो भी एक तरह से खत्म हो गई, और सीधा सीधा उन्होंने इल्जाम लगाया कि बीजेपी नहीं चाह रही कि लोकसभा चुनाव से पहले और कोई चुनाव कराए जाएं यूटी में।
जी अबू जी, सबको आदाब, नमस्कार। आपका धन्यवाद है कि आपने मुझे मौका दिया अपना पक्ष, अपनी पार्टी का व्यू पॉइंट सबके सामने रखने का।
जी।
ग्रास रूट्स लेवल डेमोक्रेसी की सबसे बड़ी समर्थक और सबसे बड़ी पक्षधर अगर कोई है तो वो भारतीय जनता पार्टी है।
जी।
हमारे मित्र पंचायत कॉन्फ्रेंस से अभी आपको बता रहे थे कि किस तरीके से इतिहास में पहली बारी, सात दशकों में पहली बारी थ्री टायर Jammu Kashmir में कंप्लीट हुए।
हम्म।
इतिहास में पहली बारी फाइनेंशियल और फंक्शनल ऑटोनॉमी पंचायती राज संस्थानों को जम्मू एंड Kashmir में देखने को मिली। उसके अलावा भी तिहत्तरवां चौहत्तरवां हमने स्पीचें सुनी आज तक, और तो और कांग्रेस की सरकार यहाँ गठबंधन में रही, लेकिन राजीव गांधी जी का वो जो गिफ्ट पूरे देश भर को तिहत्तरवां और चौहत्तरवां संशोधन था, लेकिन वो Jammu Kashmir में आ नहीं पाया। अब जो मेन विषय पे आप बात करें कि गैप क्यों, ये इंटरवीनिंग पीरियड क्यों, देखिए दो चीजें अनसीन और ये भी मानना पड़ेगा अनप्लैंड जो पब्लिक डोमेन में आई है।
हम्म।
सबसे पहले कि मुल्क भर में एक नया एक ब्रेन वेव चला है, एक एक माहौल बना है कि ओबीसी रिजर्वेशन और दूसरा परिसीमन डिलिमिटेशन, जो कि एक मस्ट है, जो कि एक डिटेल्ड है।
जी। हम्म।
तो इन दोनों को अचीव करने के लिए थोड़ा सा इंटरवीनिंग गैप यहाँ पे देना पड़ा, जिसके लिए हमें खेद है। लेकिन जल्द ही हमारा आश्वासन है कि बहुत जल्दी जम्मू एंड Kashmir में निकाय चुनाव और पंचायत के चुनाव होंगे। लेकिन एक छोटा सा सवालिया निशान भी है मेरा बाकी पॉलिटिकल पार्टीज के साथ, अरे भाई सरकार तो आप ही की रही, आज से लेके सत्तर वर्ष तक सिर्फ दो बार म्युनिसिपैलिटी के चुनाव जम्मू एंड Kashmir, सत्तर वर्ष दो बार, 2005 में हुए तब कांग्रेस की सरकार थी, और 2005 से लेकर 2014 तक कांग्रेस इकदार में रही, नेशनल कॉन्फ्रेंस भी रही कांग्रेस के साथ, पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी भी रही, लेकिन म्युनिसिपैलिटी के चुनाव नहीं कभी हो पाए।
हम्म। हम्म।
भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने वर्ष 2018 में म्युनिसिपैलिटी के चुनाव आके करवाए।
हम्म।
पंचायत की अगर बात करें तो 2001 में एक बार हुए, फिर 2011 में, उसके बाद 2019 में ये अठारह एंडिंग में जिसे कहते हैं पंचायत चुनावों को वहां पे कंप्लीट करना पड़ा। सिर्फ चार बार, सत्तर वर्षों में आज तक सिर्फ चार बार पंचायत के चुनाव हुए, जिनके टेन्योर में दस दस साल, पंद्रह पंद्रह साल, बीस बीस साल का गैप इन पंचायत और म्युनिसिपल चुनाव में आया।
हम्म। हम्म।
आज वो सवालिया निशान उठाएं और भारतीय जनता पार्टी की एक सिंसेरिटी, उसकी कर्मठता पे जिसे एक तंज कसें, ये कम से कम ठीक नहीं होगा। मैं मेरा आपसे परम अनुरोध है कि ये दो रिफॉर्म है, एक परिसीमन और दूसरा ओबीसी रिजर्वेशन।
हम्म।
इन दोनों रिफॉर्म को एक्ट अपान करने दे, ग्राउंड पे आने दे।
हम्म।
ज्यादा इफेक्टिव रिप्रेजेंटेशन का मतलब है ज्यादा इफेक्टिव पंचायत, ज्यादा इफेक्टिव पंचायत का मतलब है ज्यादा रिप्रेजेंटेटिव पंचायत।
हम्म।
तो इसको और इफेक्टिव और रिप्रेजेंटेटिव।
चलिए रविंदर रविंदर शर्मा जी से और मुजफ्फर इकबाल खान साहब से इस पर बहुत जल्दी मैं रिएक्शन ले लेता हूं कि आप लोगों की सरकारें रही हैं, कांग्रेस लंबे अरसे तक सरकार में रही Jammu Kashmir में, लेकिन जो इल्जाम यहां पर लगा रहे हैं एडवोकेट आर एस पठानिया जी कि उस वक्त तो ये इलेक्शन इतनी कायदे से नहीं होते थे, उस वक्त गांव देहात की फिक्र नहीं थी, कांग्रेस को।
देखिए, एटी से पहले भी चुनाव होते रहे पंचायत का। पठानिया जी अभी यंग हैं तो इनकी यादाश्त कम होगी, लेकिन मेरी उम्र से पहले भी चुनाव होते थे।
जी।
निज़ाम कानून अलग थे। Jammu Kashmir पंचायत राज एक्ट बहुत पुराने हैं, चुनाव हुए 78 में भी हुए, उसके बाद 89 का एक्ट था, फिर यहाँ गवर्नर रूल से असेंबली चुनाव का पॉसिबल नहीं था, 96 में असेंबली चुनाव हुए, तो ग्रास रूट में जो लोग मारे गए, शहीद हुए, अभी भी मारे गए पंचायत के सरपंच पंच इनके दौर में, तो इसलिए दो, 2002 तक चुनाव पॉसिबल नहीं थे।
हम्म।
दो कांग्रेस पीडीपी की सरकार में जो है वो चुनाव हुआ, उसके बाद दोबारा 2011 में सरपंच का चुनाव हुआ और उसके तहत बीडीसी और इसका गठन पंचायत राज निजाम का थ्री टायर 14 मार्च 2014 को पठानिया साहब वकील है, मुजफ्फर वकाल भी हैं, और अगर किताब खोल के जाके देखेंगे वो कांग्रेस नेशनल कॉन्फ्रेंस ने इलेक्टेड चेयरमैन, आज चेयरमैन जम्मू में दलित है और इनकी पार्टी का है, वो रिजर्वेशन कांग्रेस पार्टी ने की और मैं उसका गवाह हूं, मैं लेजिस्लेटर था, और डिस्ट्रिक्ट का चेयरमैन इलेक्टेड होगा वहां तक के बाईस।
हम्म। पठानिया जी जवाब दे सकते हैं आप, पठानिया जी आप बोल
इसलिए
Ravindra
सकते हैं बीच में जी।
पठानिया जी जानते हैं, वो अगर जाएं उसमें कानून में तो ये सच है।
ji, Ravindra ji, let us put the facts, let us put the facts straight. 1978 में चुनाव हुआ और 78 के बाद 2001 में चुनाव हुआ।
आप चुनाव पहले भी हुए, लेकिन बात यह है कि अमेंडमेंट के वजह से हमने बीडीसी चुनाव का डेफर किया 2012 में।
23 इयर्स का गैप, 23 वर्ष का गैप, एक के बाद 11 में हुआ, 10 वर्ष का गैप।
अगर ये सुन लेंगे पठानिया जी, आपने उनको कहा बोल सकते हैं, लेकिन अपनी बारी पे बोलेंगे उनको समझ आएगा, लोगों को भी आएगा।
जी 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 रविंद्र जी बोले, बोल बोले, हम खत्म कर लें, आपके बाद बोलूंगा
अच्छे आदमी है। मैं कानून की बात करता हूं जो फैक्ट्स में है, उसमें तारीख की गलती भी नहीं होगी।
जी, मैं आपके बात
14 मार्च 2014 में कोट कर रहा हूं, जब हमने लेजिस्लेचर ने पास किया वो कानून, वो लागू हुआ कि थ्री टायर सिस्टम होगा, पंचायत पंच सरपंच बीडीसी chairperson chairperson तैतीस परसेंट रिजर्वेशन,
हम्म। ठीक है पठानिया जल्दी से जवाब दीजिए, मैं मुजफ्फर साहब आ रहा हूं। अनिल शर्मा जी उसके बाद मैं आपके पास भी आ रहा हूं, जल्दी से, समय अब कम बचा है जी।
जी, मैंने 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 बता रहा हूं कि एक बार चुनाव 1978 में पंचायत का चुनाव, 78 के बाद अगला पंचायत का चुनाव
तैतीस परसेंट रिजर्वेशन दलित के लिए रिजर्वेशन, एसटी के लिए रिजर्वेशन हमने की है। सिर्फ इन्होंने बीडीसी,
जी जी जी
2001 में, 2001 के बाद अगला चुनाव 2011 में।
हाँ तो उसके बाद मिलिटेंसी आ गई, आतंकवाद आया।
म्युनिसिपैलिटी की बात करें तो एक चुनाव चौरासी में, दूसरा म्युनिसिपैलिटी का चुनाव 2005 में, 2005 में, 84 के बाद 2005 में, और 5 से लेके 18 तक कोई चुनाव नहीं।
आप असेंबली के चुनाव नहीं करवा पा रहे और आप कहते हैं कि उस आतंकवाद में हमने पंचायत के चुनाव नहीं करवाए।
उसके बाद 18 में जाके भारतीय जनता पार्टी करवाती है।
वो चौदह से तो आप आ गए, चौदह से तो आप आ गए, फ्लड आ गया,
इस इंटरवीनिंग गैप को, इस इंटरवीनिंग गैप पे जिसे कहते हैं चंद दिनों का गैप पे आप कृपा करके राजनीति ना
ठीक है।
चलिए ठीक है।
करें।
मैं मैं अनिल अनिल शर्मा जी, अनिल शर्मा जी, अनिल शर्मा जी अभी आप कह रहे थे कि पिछले पांच साल में बहुत डेवलपमेंट हुआ है जो सत्तर साल में नहीं हुआ, लेकिन पांच साल के बाद अब आकर यहां पर कार्यकाल खत्म हो गया।
अगर किसी ने अगर किसी ने गलती की है,
अगर पहले चुनाव हो जाते तो यह सिलसिला शायद चलता रहता, लेकिन सिलसिला तो यहां पर अनिल शर्मा जी अब थम जाएगा।
बिल्कुल अबू जी, हम भी चाहते थे कि Jammu Kashmir के अंदर डिसॉल्व होने से पहले ही तीन महीने पहले चुनाव की तारीख जो है वो अनाउंस हो जानी चाहिए थी।
जी जी हम्म
इसमें हम लोग भी डिमांड कर रहे थे कि हो जानी चाहिए थी, लेकिन बीच में ओबीसी की रिजर्वेशन और डिलिमिटेशन करना भी लिहाज जो है वो जरूरी था।
ये तो सरकार, ये तो एडमिनिस्ट्रेशन और सरकार के हाथ में था, चाहते तो पहले हो सकती थी, तमाम
अब जो हमारे पैनलिस्ट जहां पे
पहले हो सकता था, ये कौन सा बात।
चीजें पहले कराई जा सकती थी।
देखिए
ये तो 14 सितंबर को मैंने चिट्ठी लिखी है कि ओबीसी की रिजर्वेशन होनी चाहिए और डिलिमिटेशन होनी चाहिए, रिकॉर्ड पे है।
देखिए बिल्कुल बिल्कुल सही है, जे एडमिनिस्ट्रेशन जे एडमिनिस्ट्रेशन को देखना है, हमने वक्तन वक्तन जो है इस पे बात की है।
आपने तो कभी मांग की नहीं, ना पंचायत कॉन्फ्रेंस ने मांग की, ना कभी बीजेपी ने मांग की।
और दूसरा दूसरा मैं एक चीज, मैं पार्टी पॉलिटिक्स से मैं पार्टी पॉलिटिक्स से ऊपर उठ के बात करूंगा,
Jammu Kashmir में कांग्रेस पार्टी ने ये मांग की है,
जी
क्योंकि ऑल जम्मू एंड Kashmir पंचायत कॉन्फ्रेंस जो है ये तमाम आ, हमारी पॉलिटिकल पार्टियों के लिए हमारे साथ हैं जो इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव हैं। इसलिए मैं ये ज़रूर कहूंगा कि पहले जो सरकारें थी जहां इन्होंने बात किया कि 14 मार्च जो है 2014 को मार्च के महीने में जहां अमेंडमेंट की गई, बिल्कुल की गई, लेकिन तब एक महीने का वक्त आपके सरकार के जाने का था, उस वक्त एक महीना पहले आपने अमेंडमेंट जहां पे करवाई, वो भी ऑल Jammu Kashmir पंचायत कॉन्फ्रेंस ने हम लोगों ने पिछले 10 साल से जदोजहद Jammu Kashmir के अंदर की कि जहां पे थ्री टायर सिस्टम जो है लागू होना चाहिए।
कानून तो बना दिया, आज उसी के तहत चुनाव हुए।
हम्म
अब मैं ये कहना चाहूंगा कि रविंद्र शर्मा साहब जो है, इनकी पार्टी जो है जहां Jammu Kashmir के अंदर नेशनल कॉन्फ्रेंस और कांग्रेस की भी पहले सरकार थी तब भी थी, और पीडीपी और इनकी भी सरकार जहां पे रही है उनके साथ भी थे। तो ये अगर चाहती पुरानी पॉलिटिकल पार्टी स्टेट की जो है, जो जिन्होंने जहां हुकूमतें की, अगर वो चाहती तो पहले भी ये दस साल पहले भी कर सकते थे, लेकिन नहीं किया इन्होंने।
चलिए ठीक है, चलिए ठीक है। देखिए अब समय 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 की कमी है, लेकिन लेकिन अगर ये सिलसिला थमता नहीं और चलता रहता तो शायद जो डेवलपमेंट हुई थी उसका सिलसिला भी एक तरह से नहीं थमता और वो सिलसिला भी चलता रहता। समय की कमी है, किसी दिन फिर हम इसी इशू पर बैठेंगे और चर्चा करेंगे। सभी मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया। अनिल शर्मा जी, एडवोकेट मुजफ्फर इकबाल खान साहब, आर एस पठानिया जी और रविंद्र शर्मा जी, सभी का बहुत बहुत शुक्रिया चर्चा में जुड़ने के लिए। तो JKLH Prime Time में आज फिलहाल इतना ही। नमस्कार।
अपने जमाने में।